Hello and welcome back to PSC Panchayat. और हम ये लेक्चर्स दूसरी सीरीज़ है ये जिसमें हम करंट इश्यूज़ को कवर कर रहे हैं, जिसमें हम आपको देश और दुनिया में हो रही कुछ गतिविधियों के बारे में अवगत कराएँगे। ओके, सो अभी रिसेंटली हम न्यूज़पेपर में पढ़ रहे थे, काफ़ी दो तीन महीने से हम लगातार पढ़ रहे हैं ईरान में जो हिजाब के अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट चल रहा है, जिसमें पूरा ईरान एक्टिव है उस प्रोटेस्ट में और हिजाब के अगेंस्ट है वो। और अभी रिसेंटली फीफा वर्ल्ड कप में जो ईरान की फुटबॉल टीम है उसने ईरान का नेशनल एंथम गाने से मना कर दिया। Why? In solidarity with these Iranian protesters who are protesting against the hijab. Okay, so आज हम उसके बारे में पढ़ते हैं। So this is the uh, and uh, about me, मेरा नाम ज्योत्सना है और PSC Panchayat में I cover lecture series over uh, constitution, polity and some current issues. So today I'll be talking about uh, this Iran protest. I'll tell you uh, why this protest start and what is this hijab law in the Iran. Okay, so Iran football team refused to sing, they refused to sing national anthem. FIFA World Cup जो हम जानते हैं दोहा में हो रहा है, कतर में। आ, कतर का एक शहर है दोहा, वहाँ पे फीफा वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज हो रहा है और वहीं पे ईरानियन फुटबॉल टीम ने नेशनल एंथम गाने से इनकार कर दिया। So they refuse to sing national anthem to show solidarity with anti hijab protesters. ठीक है, ये वर्ल्ड पूरी दुनिया में इस न्यूज़ को बहुत अच्छी खासी कवरेज मिली है कि हालाँकि ये काफ़ी बोल्ड स्टेप है, आप खुद समझ सकते हैं जो ईरान की हुकूमत है वो चाह रही है कि ये प्रोटेस्ट पूरी तरीके से वायलेंट वायलेंट स्टेप्स ले रही है ताकि ये प्रोटेस्ट को पूरी तरीके से बंद किया जाए। और इस बीच ईरान की फुटबॉल टीम का दोहा में एक फीफा वर्ल्ड कप इतना पूरे उसको वर्ल्ड में उसको कवरेज मिलती है, मीडिया कवरेज मिलती है, और उसका ये नेशनल एंथम गाने से इनकार कर देना काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। So okay, so we are talking about Iran hijab protest. अब ये हिजाब लॉ जो है, this law, ये कैसे आया और जो जो ये मुद्दा है, ये प्रोटेस्ट का मुद्दा है, ये किस कैसे शुरू हुआ और अभी तक क्या प्रोग्रेस इसने ली है, हम ये सब डिस्कस करेंगे। सो Iran hijab protest, ये बेसिकली आप यहाँ ये तस्वीर देख रहे हैं, ये लड़की है 22 साल की mehsa_amini, इनकी डेथ के बाद ये प्रोटेस्ट शुरू हुआ।
अब इनको जो है mehsa_amini, ये 22 साल की लड़की, इनको एक वहाँ पे जो मोरालिटी पुलिस है, हम आजकल न्यूज़ में ये टर्म बहुत पढ़ रहे हैं, morality police in Iran. So morality police, उसने, अ, इनको अरेस्ट कर लिया। ये अपने भाई के साथ एक मॉल से बाहर निकल रही थी और इन्होंने हिजाब नहीं पहना हुआ था। She was not wearing hijab, okay, और वो अपने भाई के साथ थी। और ये मोरालिटी पुलिस, जिनको गार्डिंग पेट्रोल्स भी बोला जाता है, और इन्होंने इनको अरेस्ट कर लिया। अरेस्ट करने के बाद ये हुआ कि ये कस्टडी में थी, इनको डिटेन कर लिया गया। She was detained, she was in custody. और फिर, अ, इसके बाद ये काफ़ी, अ, इनकी हालत गंभीर हो गई थी, इनको टॉर्चर किया गया था बहुत। इनके परिवार वालों का कहना है कि पुलिस ने इनको टॉर्चर किया और इनका सर जो है व्हीकल से, अ, जो भी पुलिस की गाड़ी होगी उसमें, अ, इनके श-, सर पकड़ के उसमें बहुत ज़ोर से मारा, जिसकी वजह से इनके सर में चोट लगी और उस वजह से इनकी मौत हो गई। अब स्टेट का कहना है कि इनकी मौत हुई है हार्ट फेलियर से, सडन हार्ट फेलियर से, कस्टडी में ये थी और हार्ट फेलियर से इनकी डेथ हो गई है। इनको डिटेन इसीलिए किया गया था क्योंकि इन्होंने हिजाब नहीं पहना हुआ था और इनकी मौत के बाद ही ये प्रोटेस्ट स्पार्क हुआ और पूरा ईरान इस प्रोटेस्ट में फ़िलहाल जल रहा है। अब हम देखते हैं कि ये जो, अ, mehsa_amini की मौत के बाद ये जो प्रोटेस्ट शुरुआत हुई, अब इस प्रोटेस्ट का जो मुद्दा है यानी कि हिजाब, हिजाब को लेकर के जो इतने स्ट्रिक्ट लॉज हैं ईरान में, इनकी शुरुआत कैसे हुई? So what are hijab laws, ये इनकी शुरुआत कैसे हुई? Following the 1979 Islamic Revolution, 1979 में जो इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ था जिसके साथ आयातुल्लाह खुमैनी की सरकार बनी थी, आयातुल्लाह खुमैनी, इनका नाम भी आपने रिसेंटली सुना होगा, हफ्ते भर पहले ही इनका घर भी जला दिया था प्रोटेस्टर्स ने। तो 1979 में इस्लामिक रेवोल्यूशन के साथ आयतुल्लाह खुमैनी की सरकार बनी, ठीक है। जब ये सरकार आई तो इन्होंने एब्सोल्यूट लॉज को ला दिया कि इनके जो धार्मिक लॉज हैं उनको तवज्जो दी गई, एब्सोल्युटली तवज्जो दी गई। इसमें एक शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, जो शब्द है विलायत ए फ़ाक़ी, विलायत ए फ़ाकी, फ़ाकी। सो इसका, अ, इसका जो मतलब है, इसका मतलब ये है कि जो स-, अ, जो सरकार है वो तो है ही, लेकिन जो विलायत फ़ाकी हैं, यानी कि जो ज्यूरिस्ट हैं, जो इनके आ, आ, इस, इस्लामिक लॉ के जो ज्यूरिस्ट हैं होंगे, उनका एब्सोल्यूट अथॉरिटी है, यानी ही हैज़ डिवाइन अथॉरिटी। उनको जो अथॉरिटी मिली है वो ऊपर से मिली है, अल्लाह से मिली है या इनके कुरान से मिली है, तो ये डिवाइन अथॉरिटी है इनके पास। और ये एप्स इन, इनके द्वारा जो लॉज होंगे, जो ये नियम बताएँगे, रूल्स लॉज जो ये बताएँगे वो एब्सोल्यूट होंगे, ठीक है। वो सरकार द्वारा बनाए हुए लॉज से भी ऊपर माने जाएँगे। They are above the laws of the country, above the laws made by government. Okay, so Ayatollah Khomeini के साथ 1979 में जो इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद जो सरकार बनी, वहाँ पे, वहाँ से ये शुरुआत हुई मैंडेटरी ड्रेस कोड की, ठीक है। इसके पहले जो सरकार थी वहाँ पे वो प्रो वेस्टर्न थी, मतलब वहाँ पे सेक्युलरिज्म था, वो प्रो वेस्टर्न था। तो उस वक्त तक औरतों को भी आज़ादी थी। आप जब पुरानी पिक्चर्स देखेंगे 1960s 1970s की, आप गूगल में पिक्चर्स सर्च करेंगे ईरान की, तो आप वहाँ पे देखेंगे कि काफ़ी हद तक वहाँ पे एक वेस्टर्नाइजेशन ऑफ, uh, सोसाइटी, सोसाइटी काफ़ी वेस्टर्न रूल्स और रेगुलेशंस पे चलती थी। औरतों को बहुत आज़ादी थी, बुर्का या फिर हिजाब जैसे कोई मुद्दे नहीं थे, जिन्हें जो मर्जी है पहनने की वो पहनती थी, स्कूल और कॉलेज जाने की पूरी छूट थी उनको। सो वो एक तरीके से प्रो वेस्टर्न थी, ठीक है। फिर 1979 में जब आयतुल्लाह खुमैनी की जब सरकार बनी तो इन्होंने इस्लामिक लॉज को ज़्यादा तरजीह देना शुरू कर दिया और उसी के साथ ये मैंडेटरी ड्रेस कोड आया, यानी इस ड्रेस कोड को तो आप बिल्कुल भी इसका उल्लंघन नहीं कर सकते, you have to follow the rules regarding these dress code. अब इस ड्रेस कोड में क्या था कि सभी महिलाओं को, all women to wear a head scarf यानी हिजाब, एंड लूज फिटिंग क्लोथ्स, जो उनके कपड़े होंगे वो लूज होंगे। आप देखते होंगे वो लूज, अ, एक, अ, अबाया जिसको कहते हैं, वो अबाया पहनते हैं। So loose fitting cloth that disguises their figures in public. Basically जो विमेन बॉडी स्ट्रक्चर है वो समझ में नहीं आना चाहिए, सो उसके लिए ये जो अबाया, हिजाब, ठीक है, ये मैंडेटरी कर दिया गया। अब जब आपने इनको मैंडेटरी कर दिया है तो उसके साथ ही आपने एक सिस्टम बनाया, एक पुलिसिंग का सिस्टम बनाया। उस पुलिसिंग के सिस्टम में ये हुआ कि वो देखेंगे, उनको मोरालिटी पुलिस कहा जाता है ईरान में, उसको गश्त ए अरशद कहा जाता है। ये यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है, गश्त ए अरशद।
तो ये बेसिकली गश्त देते हैं और देखते हैं कि कौन सी औरत ने उस हिजाब के रूल को, अबाया के रूल को फॉलो किया है। अगर नहीं किया होता तो वो उनको पकड़ ले जाते हैं, जैसा कि mehsa_amini के साथ हुआ। वो अपने भाई के साथ घूम रही थी और उन्होंने उस वक्त हिजाब नहीं पहना हुआ था और इस गश्त अरशद यानी गाइडेंस पेट्रोल या फिर morality police, morality police newspaper में हम जो पढ़ते हैं हिंदू में, इंडियन एक्सप्रेस में, वहाँ पे मोरालिटी पुलिस वर्ड का इस्तेमाल किया जा रहा है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया मोरालिटी पुलिस। सो ये होते हैं टू इंश्योर, ये इंश्योर करते हैं कि वो, अ, औरतें जो हैं उन लॉज को फॉलो कर रही हैं कि नहीं, और they have power to assess it. मतलब पावर टू एसेस इट मतलब वो ये देखते हैं कि उनके बाल कवर हैं कि नहीं, उनकी, उनकी पूरी बॉडी कवर है कि नहीं, लूज फिटिंग में कवर है कि नहीं। They have this power to assess it. Okay, so इससे आप समझ सकते हैं कितने स्ट्रिंजेंट लॉज हैं और, अ, क्रुएलिटी इसकी वजह से कितनी होती होगी, उसका ये नमूना है। और कितनी mehsa_amini पहली औरत नहीं है जिनके साथ ऐसा हुआ है, इसके पहले बहुत सारी औरतों के साथ ऐसा हुआ है और कई दफ़ा ये मूवमेंट हुए भी हैं। ये पहला मूवमेंट नहीं है, लेकिन ये पहला मूवमेंट है जिसको इतना वाइड सपोर्ट मिल रहा है, पूरे विश्व भर से सपोर्ट मिल रहा है, इनको वाइड सपोर्ट मिला, ठीक है। Even men are supporting it, men of Iran are supporting it and other countries are supporting it. हमने देखा फीफा वर्ल्ड कप में जो टीम है, मेन की टीम है वो फुटबॉल की, उन्होंने सपोर्ट किया। Men of other countries are also supporting it. So basically इस बार जो ये प्रोटेस्ट हुआ है इसका सपोर्ट बहुत वाइड है, इसी वजह से ये जो, अ, प्रोटेस्ट है इसको अभी तक कवरेज मिल रहा है और इस प्रोटेस्ट में इतने सारे लोगों की जान जा चुकी है। ईरानियन सरकार ने एक इंसान को तो सजाए मौत भी सुनाई है, अ, क्योंकि इसने कुछ स्टेट लॉज तोड़े हैं, और कई और ऐसे लोग हैं, 20-30 ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर मुकदमे चल रहे हैं जिसकी सज़ा सजाए मौत हो सकती है। तो ग्रेविटी बहुत है इस प्रोटेस्ट की। अब इसमें जब ये, अ, मोरालिटी पुलिस आई है इसके बाद से बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए हैं। एंड रिसेंटली क्योंकि now we have internet, internet के साथ क्या होता है ना, एक वर्ल्ड जो, अ, अलग-अलग देशों अलग-अलग कल्चर है, अब इंटरनेट की वजह से ग्लोबलाइजेशन बहुत ही ज़्यादा क्लोजनेट हो गया है, है ना। आप एक देश में कोई मूवमेंट चल रहा है उसका दूसरे देश में दूसरे कॉन्टिनेंट में पहुंचने में ज़्यादा देर नहीं लगती। तो उस वजह से 2014 से प्रोटेस्ट शुरू हुए, ऑनलाइन प्रोटेस्ट शुरू हुए, ठीक है। तो एक तो सबसे पहले ये शुरू हुआ था माई स्टेल्दी फ्रीडम, ये फेसबुक में एक पेज बना था, आज इसके कुछ तीस, तीन मिलियन फॉलोअर्स हैं, maybe more than that. So my stealthy freedom, इसमें कुछ बच्चियों ने अपने हिजाब रिमूव करते हुए और हिजाब को जलाते हुए फ़ोटोज़ डाली थी, ठीक है। इसके, इसके साथ ही और मूवमेंट्स, अ, को भी तवज्जो मिली। एक ये वाइट वेडनेसडे मूवमेंट था, ये भी हिजाब के अगेंस्ट था। गर्ल्स ऑफ रिवोल्यूशन स्ट्रीट, ये भी एक ऐसा ही प्रोटेस्ट था, एक ऐसा मूवमेंट था। ये सारे, ये तीनों ऑनलाइन मूवमेंट्स है, my stealthy freedom, white Wednesday and girls of revolution street, ये तीनों ही ऑनलाइन मूवमेंट थे। जैसा कि हमने रिसेंटली अपने देश में, अ, मी टू मूवमेंट देखा था, वैसे ये एक मूवमेंट है। आप, अ, अ, अभी आपने रिसेंटली रेड डॉट मूवमेंट भी देखा होगा, okay, black lives matter movement देखा होगा। तो ये सारे मूवमेंट्स जो हैं ये एक तरीके से वर्ल्ड को एक प्लेटफॉर्म में ले आते हैं किसी एक मुद्दे पर। और जब कोई एक मुद्दा जो किसी एक देश के किसी एक पर्टिकुलर समुदाय, एक particular group, particular section of society को अफेक्ट करता है और हम उसको ऑनलाइन, उस मूवमेंट को जब ऑनलाइन एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है तो पूरे विश्व के कितने सारे समुदाय हैं उससे जुड़ जाते हैं, कितने देश जुड़ जाते हैं, कितने सारे लोग जुड़ जाते हैं। उसमें जेंडर रूल्स नहीं होते, उसमें एज बार नहीं होता, कम्युनिटी रिलीजन बार नहीं होता। और ऐसे मुद्दों को जुड़ने से होता भी ये है कि सरकार के ऊपर एक दबाव बनता है। हालाँकि हिजाब प्रोटेस्ट काफ़ी महीनों से चल रहा है और अभी भी ईरान की सरकार अड़ी हुई है। इसमें कुछ तस्वीरें हैं, आप देख रहे हैं, ये he is a man and he is shaving his head, अपने बाल ये शेव कर रहे हैं। यहाँ पे एक महिला ये अपने बाल काट रही हैं, क्योंकि हिजाब क्या है कि महिलाओं के बाल ढके होने चाहिए, बाल नहीं दिखने चाहिए। तो महिलाओं ने कहा भाई बाल ही नहीं रहेंगे, क्या ढकना। सो ये प्रोटेस्ट करने का ये एक तरीका ये है। सो कई सारे तरीके अपनाए गए हैं, जैसे कि विमेन बर्न देयर स्कार्फ, एक साम, एक आग जलाई गई, बड़ी सी बॉनफायर हुई, उसमें सबने अपने स्कार्फ जला दिए, है ना। जैसे हमारे इंडियन नेशनल मूवमेंट में जब विदेशी कपड़ों को लेकर हमने किया था, वैसे यहाँ पे ये चल रहा है। और स्कूल की बच्चियों ने अपने स्कार्फ रिमूव किए, उनको उड़ा दिया हवा में, और महिलाओं ने बाल काटे। हम यहाँ तस्वीर देख रहे हैं, महिलाओं and even men, men and women both. So ये खास बात है कि इसमें आदमियों ने भी, मर्दों ने भी उतनी ही, उतना ही सहयोग दिया है। हालाँकि, अ, जो मेन स्ट्रीम में महिलाएँ ही हैं, बट आदमियों का ही बहुत सपोर्ट मिल रहा है इसमें। और remarkable thing in this protest is that men are also joining this protest. Now हमने देखा था लास्ट ईयर कर्नाटक में भी हिजाब का मुद्दा हुआ था, जहां एक स्कूल में जो स्टेट फंड से स्कूल चल रहा था, उस स्कूल में, अ, बच्चियों को ये कहा गया था कि आप हिजाब पहन के नहीं आएंगी। इस स्कूल के कुछ नियम हैं, उस नियम के अनुरूप अगर चला जाए तो आपको हिजाब पहनना अलाउड नहीं है। उस मुद्दे पे कर्नाटक हाई कोर्ट ने भी उसको अपहेल्ड किया कि सही है वो, क्योंकि वो जो स्कूल या कॉलेज था वो स्टेट फंड से चलता था, और जब स्टेट फंड से चल रहा है तो वहाँ पे कुछ सेक्युलर कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी। Okay, that school and college वो स्टेट फंड से चल रहा था। जब स्टेट फंड से चलता है तो उसमें कुछ सेक्युलर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है, जैसे कि हमारे संविधान में है, हमारे प्रियम्बल में है। और जब सेक्युलर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और स्कूल का पर्पस है ज्ञान देना, है ना, स्कूल का पर्पस है एजुकेशन, सो वहाँ पे सब अगर अपने अपने रिलीजियस सिंबल्स को लेकर के आएँगे तो उसकी जो होमोजेनिटी है वो उस, उसमें असर पड़ता है, राइट right? तो इस वजह से कर्नाटक हाई कोर्ट ने भी ये कहा कि आपको स्कूल या कॉलेज में जो स्टेट की तरफ से चल रहे हैं, जो स्टेट एडेड हैं, उनमें आप ये रिलीजियस सिंबल्स का इस्तेमाल नहीं कर सकते। फिर ये मामला गया सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने टू जज बेंच बनाई गई थी जिसमें justice Hemant Gupta and justice Dhulia थे। Justice Hemant Gupta and justice Dhulia की टू जज बेंच ने स्प्लिट वर्डिक्ट दिया, मतलब दोनों जजेस का ऑपोजिट ओपिनियन है। जस्टिस हेमंत गुप्ता ने कहा कि कर्नाटक ने जो प्रोहिबिटिव रूल बनाए, जो प्रोहिबिटिव ऑर्डर है इनका, जिसमें उनका कहना था कि आपको अलाउ नहीं है हिजाब पहनना, ओके, सो उसमें स्टेटमेंट ये था कि apparent symbols of religious beliefs can not be worn to secular schools maintained by maintained from state funds. अब यहाँ ध्यान देने वाली बात ये है कि ये स्टेट फंड्स के हैं, स्टेट फंड से हैं या स्टेट एडेड हैं, तो यहाँ पे जो नियम बनाए जाते हैं वो सबके लिए समान है। तो जब सबके लिए समान नियम है तो आपके लिए अलाउड नहीं है। दूसरा मुद्दा हिजाब को लेकर ये था एसेंशियलिटी, यानी क्या हिजाब एसेंशियल प्रैक्टिस है, whether hijab is essential practice of Muslims, Muslim और इस्लामिक रिलीजन। तो इसमें कई केसेस हैं। एक तो केस, केस है शिरूर मठ केस। सो बेसिकली इसमें ये कहा गया था कि हिजाब is not an essential practice. Essential practice वो होते हैं जो आपकी रिलीजन के साथ इन्नेट है, उनके बिना आपका रिलीजन हो ही नहीं सकता। जैसे कि सिख धर्म में जो उनके पांच, पांच जो एसेंशियल चीज़ें हैं, जिसमें पगड़ी आती है, जिसमें कटार आती है, किरपान आती है और भी चीज़ें आती हैं, तो उनके बिना सिख धर्म है ही नहीं। सिख, सिख कोई भी सिख ऐसा नहीं होता जिसने प-, पगड़ी नहीं पहनी हो और पगड़ी काटते ही वो सिख नहीं बस होता वो। तो इस वजह से सिखिज्म में पगड़ी या फिर उनकी कटार उनकी एसेंशियल प्रैक्टिस है, और आर्टिकल 25 में भी वो चीज़ दी गई है। आर्टिकल 25 के एक्सप्लेनेशन आप पढ़ेंगे तो उसमें सिखिज्म के लिए जो कटार रखना, अ, उनके लिए अलाउड है कि आप रख सकते हैं, बिकॉज वो उनके रिलीजन का एक अभिन्न अंग है, that can not be separated. Okay, वही चीज़ हिजाब के साथ नहीं लागू होती है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना है। ठीक है, तो जस-, जस्टिस हेमंत गुप्ता ने जो कर्नाटक, अ, हाई कोर्ट ने जो प्रोहिबिशन लगाया था, कर्नाटक गवर्नमेंट ने जो प्रोहिबिशन लगाया था, उसको सही करार दिया। वहीं उसके उलट जस्टिस धूलिया का जो, अ, ओपिनियन था वो थोड़ा सोशल लेवल पे था। उनका कहना था कि जब हम बच्चियों को कह रहे हैं कि आप, अ, स्टेट फंड से चलने वाले स्कूल पे हिजाब पहन के नहीं आ सकती, तो उससे हम क्या पर्पस सर्व, सर्व कर रहे हैं? क्या हमारा उद्देश्य बस इसलिए है कि बच्चियाँ हिजाब पहन के ना आए, या हमारा उद्देश्य ये है कि वो एक ऐसा तबका जहाँ की बच्चियाँ वैसे ही पढ़ने नहीं आ पाती कई कारणों की वजह से, और उसके ऊपर आप उसमें एक हिजाब का ही बैन लगा दें, तो क्या are we making they her life any better? क्या हम उनके हिजाब की अगेंस्ट जो हम रूलिंग कर रहे हैं, क्या उससे उनकी लाइफ क्या बेटर होगी? कहीं ऐसा तो नहीं है क्योंकि हमने हिजाब बैन कर दिया तो अब उनके माँ-बाप जो उनको घर में बिठा लेंगे, तो उनके पास जो एक एजुकेशन का एक ऑप्शन था वो भी चला जाएगा। सो, एक ये भी एक पर्सपेक्टिव है। सो, इसमें, अ, स्प्लिट वर्डिक्ट था, एक जज ने कर्नाटक के, अ, प्रोहिबिटिव ऑर्डर को सही ठहराया, दूसरे जज ने कहा कि इसका पर्पस क्या है, हम क्या पर्पस सर्व कर रहे हैं। सो बेसिकली उन्होंने इसके अगेंस्ट जवाब दिया। उनका कहना था हिजाब is a choice, at times ticket to education. मतलब जब घर वालों को लगता कि हाँ ठीक है उनकी बच्ची इस्लामिक लॉज के अकॉर्डिंग कपड़े पहन रही है, अबाया पहन रही है, हिजाब पहन रही है, बुर्का पहन रही है, और वो पहन के अगर वो पढ़ने जा रही है ऐसे स्कूल में जहाँ पे, अ, लड़के और लड़कियों में एक सेग्रीगेशन है, है ना, लड़कियाँ प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में पढ़ रही हैं, अगर उन वो सिक्योर है इस चीज़ को लेके कि उनकी बच्ची जहाँ पे जा रही है वो, अ, सिक्योरिटी के साथ पढ़ेगी, हिजाब अबाया सब कुछ अलाउड है, उनके धर्म में किसी भी तरीके से रोक टोक नहीं हो रही है, तो वो अपनी बच्ची को पढ़ने को भेजेंगे। तो एक तरीके से उनके लिए एक टिकट टू एजुकेशन है। तो दोनों जजेस के जो स्प्लिट वर्डिक्ट हैं, अब ये मुद्दा एक लार्जर बेंच डिसाइड करेगी, यानी अब एक ऐसी बेंच डिसाइड करेगी जिसमें दो से ज़्यादा जजेस होंगे, और उस बेंच का जो भी निर्णय होगा हम नेक्स्ट वीडियो में आप पे, आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। टिल नाउ मैंने आपसे डिस्कस किया, अ, हिजाब लॉज के बारे में। I hope you understood it and, uh, आगे जो भी होगा हम उसको, uh, लेके आएंगे। And thank you for watching, thank you.